हमने इनसे पिछले मॉड्यूल्स में तीन मेथडोलॉजिकल चॉइसेस पढ़ी, Qualitative, Quantitative और मिक्स मेथड। इस मॉड्यूल में हम अब इन तीनों को एक साथ रख के एक तो इनके फ़र्क को समझने की कोशिश करेंगे, दूसरी बात in comparison of one to other two हम ये देखना चाहेंगे कि ये रिसर्च की अप्रोच के साथ और फ़िलासफ़ी के साथ कैसे कनेक्ट होती हैं। इस कंपैरिजन के लिए हमने चार यार्ड स्टिक्स को चूज़ किया। हम चार बुनियादों पे इनका आपस में कंपैरिजन करेंगे और अब ये वाली स्लाइड आपको हेल्प करेगी कि आप मेथोडोलॉजिकल चॉइस को अप्रोच के साथ और अप्रोच को आप फ़िलासफ़ी के साथ कनेक्ट कर पाएँ, जो अब तक के पिछले पूरे मॉड्यूल इस सेक्शन के जितने हैं उनमें ये पर्पस था और उसको हम एक तरह से सम अप कर रहे हैं। अगर आप फिलोसॉफिकल एजम्पशन पे चलिए तो Quantitative जो है उसकी फिलोसॉफिकल एजम्पशन जो है वो पॉजिटिविज्म है, ये प्रो पॉजिटिविस्ट हैं बेसिकली। अच्छा, इसके अंदर पॉजिटिविज्म में क्या था कि रियलिटीज़ फिक्स होती हैं, नॉलेज गिवन होता है, ठीक है, और वैल्यूज़ जो हैं वो टाइम फ्री होती हैं, वैल्यूज़ फॉरएवर होती हैं, ट्रूथ होती हैं। एक ट्रूथ होता है, बाकी सब कुछ फॉल्स होता है। सो ये बेसिकली वो पॉजिटिविस्ट पैराडाइम के बुनियाद पे चलते हैं जितनी भी Quantitative चॉइसेस हैं आपकी। इसके मुकाबले में Qualitative जो है वो बुनियादी तौर पे इंटरप्रेटिविस्ट है या कंस्ट्रक्टिविस्ट आप उसको कह लीजिए। इंटरप्रेटिविस्ट पैराडाइम में ये था कि रियलिटीज़ मल्टीपल होती हैं। आप देखिए कि जो हमने इससे पिछले मॉड्यूल्स में Qualitative की एक्सप्लेनेशन बताई उसमें भी यही बात आपको अक्रॉस the explanation नज़र आएगी कि ये मल्टीपल रियलिटीज़ पे बिलीव करते हैं, ये डेप्थ ऑफ इंफॉर्मेशन पे बिलीव करते हैं, रिचनेस ऑफ इंफॉर्मेशन पे बिलीव करते हैं, ये नंबर्स पे बिलीव नहीं करते। तो इन क्यों कि ये पीछे कनेक्ट होते हैं कंस्ट्रक्टिविस्ट में, जिसमें जो सब्जेक्ट है जिस पे रिसर्च की जा रही है उसका अपना व्यू बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को समझना वैल्यूएबल होता है। और मिक्स मेथड जो है, अब आप इसको अगर इसी तरह कनेक्ट करें तो ये फिलोसॉफिकली प्रैग्मेटिस्ट से जाके लिंक होता है। ये मैंने इससे पिछले मॉड्यूल में आपसे कहा था कि आप गौर करके इसको समझिए। मुझे उम्मीद है कि आप अपने उस अपनी इनर डिबेट या इनर डिस्कशन के नतीजे में इसको आपने मिक्स मेथड को प्रैग्मेटिस्ट से ही कनेक्ट किया होगा, क्योंकि ये लॉजिकली उसमें से ड्रॉ होता है। ठीक है, तो आप फिलोसॉफिकली देखिए ये तीन मुख्तलिफ स्कूल्स ऑफ थॉट हैं जिनके साथ ये अलाइंड है। अगर मैं इनको इंक्वायरी की स्ट्रेटजी के लिहाज से देखूं तो Quantitative रिसर्चर्स हर उस फॉर्म ऑफ इंक्वायरी में इंटरेस्टेड हैं जिसमें डाटा न्यूमेरिकल फॉर्म में जनरेट हो सके, जिसमें डाटा ट्रू और फॉल्स की फॉर्म में जनरेट हो सके, एम्पिरिकल नेचर में आपके पास सामने आ सके। उसमें जनरली स्पीक जो सबसे स्ट्रॉन्ग ट्रेडिशन है Quantitative में वो एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस की है, एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ की है, जिसमें हर चीज़ कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में होती है और एक मैनिपुलेटेड एनवायरनमेंट में काम करते हैं, एक सिचुएशन क्रिएट करते हैं जिसमें काम करते हैं। लेकिन एक्सपेरिमेंट एक वाहिद तरीका नहीं है इंक्वायरी का। उनके यहाँ सर्वे भी हैं, उसके यहाँ कोरिलेशनल स्टडीज़ भी हैं Quantitative में, काजुअल कंपैरेटिव स्टडीज़ भी हैं। मैंने एक्सपेरिमेंटल की मिसाल यहाँ सिर्फ इसलिए चूज़ की कि ये सबसे ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड और सबसे ज़्यादा डायरेक्टली कनेक्टेड है Quantitative फ़िलासफ़ी के साथ। लेकिन अगर आप इसके मुकाबले में Qualitative में जाएं तो उनका तो स्टार्ट यहाँ से होता है कि डेटा कलेक्शन या इंक्वायरी नेचुरलिस्टिक सेटिंग में होनी चाहिए, जहाँ वो फिनोमेना हो रहा है उस जगह पे होनी चाहिए। तो आप देखिए कि उनकी जो इंक्वायरी के तरीके हैं उनमें नैरेटिव्स हैं, उसके अंदर फिनोमिनोलॉजी है, एथनोग्राफी है, उसके अंदर केस स्टडीज़ हैं, ग्राउंडेड थीरी है। वो इस तरह की सेटिंग्स का इस्तेमाल करते हैं अपनी इंक्वायरी में जिसमें सिचुएशनल चीज़ें ज़्यादा होती हैं, जिसमें आपको डेटा उसके एक्चुअल सोर्स से मिलता है जहां उसको बेहतर तरीके से आप उसकी वेरिएशन को समझ सकें। और इसके मुकाबले में जो मिक्स मेथड है वो इन दोनों के कम्बिनेशंस के ज़रिए से डिज़ाइन बनाता है, जिसकी मैंने पिछले मॉड्यूल में वजाहत की थी कि उनके डिज़ाइन बेसिकली क्या है, Quantitative Qualitative दोनों इस्तेमाल होने हैं, इकट्ठे होने हैं, बार तरतीब से होने हैं, पहले कौन सा होना है दूसरा कौन सा होना है। वो इन बातों को सिर्फ कम्बिनेशन ऑफ Qualitative और Quantitative को बुनियाद बना के वो अपने डिज़ाइंस को एक्सप्लेन करते हैं। अगर आप तीसरे यार्ड स्टिक पे इसका मुवाजना करना चाहें तो वो है इनका स्पेसिफिक रिसर्च मेथड्स। हर इस चॉइस के साथ मेथड्स नेचुरली एसोसिएटेड होते हैं, मेथड्स अपने करेक्टरिस्टिक्स की वजह से इनके साथ कनेक्ट हो जाते हैं। जिसमें अगर आप देखें Quantitative के अंदर तो आपको नज़र आएगा कि हर वो फॉर्मेट जिसके अंदर डाटा स्ट्रक्चर्ड शक्ल में आपके पास आ जाए, हर वो फॉर्मेट जिसके अंदर जो सेटिंग ऑफ रिसर्च हैं वो मैनिपुलेट आसानी से की जा सकती हैं। हर वो शक्ल मेथड की जिसके अंदर डेटा आपके पास एक फिक्स स्ट्रक्चर में, न्यूमेरिक फॉर्म में, एम्पिरिकल सूरत में इकट्ठा किया जा सकता हो। क्यों? कि उनकी लिमिटेशन ये है कि उनके पास एनालिसिस की जो टेक्निक्स हैं वो सारी की सारी न्यूमेरिक डेटा पे इस्तेमाल होने वाली हैं, नॉन न्यूमेरिक डेटा पे इस्तेमाल नहीं होती। सो आप जितने भी रिसर्च मेथड्स एसोसिएटेड देखेंगे Quantitative रिसर्च के साथ, उन सब में कॉमन चीज़ है वो तमाम तरीके जिनसे स्ट्रक्चर्ड डेटा जनरेट किया जा सकता हो, वो तमाम सेटअप्स जिनमें आप मुख्तलिफ वेरिएबल्स को कंट्रोल कर सकते हो, वो उन कंट्रोल के ज़रिए से जो अपने स्टडी के वेरिएबल्स होते हैं उनके डाटे की ऑथेंटिसिटी को इंश्योर करते हैं। तो लिहाजा वो तमाम मेथड जो हैं वो Quantitative से एसोसिएट होते हैं। जिनमें भी ये करेक्टरिस्टिक्स थी वो Quantitative से एसोसिएट होंगे। Qualitative रिसर्च के साथ कौन से होंगे? जिसमें वेरिएशंस को एक्यूमुलेट किया जा सकता हो, मसलन डेटा उसके एक्चुअल सोर्स पे जाके इकट्ठा किया जा सकता हो, लोगों की राय में इख्तलाफ को अंडरस्टैंड किया जा सकता हो, चेरिश किया जा सकता हो, जो सब्जेक्ट है जिस पे रिसर्च की जा रही है उसका पर्सपेक्टिव एक्सप्लेन करने में हेल्पफुल हो, उसका पर्सपेक्टिव समझने में आपकी वो डाटा कलेक्शन हेल्पफुल हो, तो वो तरीका उनके नज़दीक करीब। इसका मतलब वो तमाम रिसर्च मेथड्स जिनमें आपके पास डाटे की वेरिएशन को रिकॉर्ड करना, डाटे को सब्जेक्ट के पर्सपेक्टिव से समझ सकना, डाटे की मल्टीपल सोर्सेज से एक्यूमुलेशन करके उसको वेरीफाई कर सकना, क्रॉस वेरीफाई कर सकना, किसी भी फॉर्म जो नॉन न्यूमेरिक है उसमें डाटे को इकट्ठा करना और फिर उसको आगे इंटरप्रिटेशन में इस्तेमाल कर सकना, ये वाले करेक्टरिस्टिक्स जिस मेथड में भी इस्तेमाल होते होंगे वो तमाम मेथड्स अमूमी तौर पे Qualitative रिसर्च के साथ कनेक्ट किए जाते हैं। और मिक्स मेथड में दोबारा वही है कि उसके इन दोनों का ही इस्तेमाल एक कम्बिनेशन में होना है, दोनों के करेक्टरिस्टिक्स यूज़ होने हैं, लेकिन सिर्फ ये फ़ैसला करना कि ये किस तरतीब में इस्तेमाल होंगे, कौन सा काम यानी कौन सा कंपोनेंट Qualitative कंपोनेंट पहले होगा या Quantitative पहले होगा या दोनों एक साथ शुरू होंगे, कौन सा डेटा किस डेटे की सपोर्ट में इस्तेमाल किया जा सकता है, किसको वेरीफाई करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, वो इस इस बात पे सिर्फ वो फोकस करते हैं।
कि डाटे की कनेक्टिविटी, डाटे के एक दूसरे को सप्लीमेंट करना, कॉम्प्लीमेंट करना, इन चीज़ों को वो बेहतर बनाते हों और जो मेथड उनको ये चीज़ें प्रोवाइड करेगा उनके नज़दीक वो वाले मेथड जो हैं वो मिक्स मेथड स्टडीज़ के लिए सूटेबल कहलाते हैं। तो ये तीन करेक्टरिस्टिक्स हमने तीन तर, तरह के पढ़े कि इन करेक्टरिस्टिक्स के मेथड्स जो होंगे वो अपनी अप्रोच के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। सो, अब इसके बाद जो मेरा एक्चुअल पॉइंट था वो ये था कि आप इसके बाद इस जगह पहुंचेंगे कि हर मेथड हर तरह की जो आपकी मेथडोलॉजिकल चॉइस है उसको सूट नहीं करता। कुछ मेथड्स डेजिग्नेटेड हो सकते हैं for a certain particular methodological choice. ये बात अगर आप इसमें से समझ पाएँ तो मेरे ख़्याल में इस इस कंपैरिजन का इस हद तक, यानी मेथड की हद तक यही पर्पस था। और इसके बाद एक और अहम बात जो डायरेक्ट इस सीक्वेंस में नहीं आती लेकिन अहमियत रखती है आपकी चॉइस के लिए, वो है motivation of selection. Nature of problem को देखना, थ्योरीज को टेस्ट करना, ये बुनियादी तौर पे Quantitative रिसर्च का फोकस होता है। थ्योरीज जनरेट करना नहीं होता, पहले से मौजूद कॉजेशंस को टेस्ट करना मुख्तलिफ एनवायरनमेंट्स के अंदर, मुख्तलिफ सिचुएशंस के अंदर। जब भी ये फोकस होगा तो आपको नेसेसरीली Quantitative जाना पड़ेगा। Qualitative आपको कब जाना पड़ेगा? जब आप ऐसे फिनोमेना को डील कर रहे होंगे जिसके बारे में कोई एक्सप्लेनेशंस पहले से मौजूद नहीं है, आपने डेटे को ऑब्जर्व करना है, कलेक्ट करना है और उसमें से अंडरस्टैंड करना है कि ये इसकी नेचर क्या है। तो ऐसी किसी भी सूरत हाल में जहां आप अभी किसी फिनोमेना अंडर स्टडी जो है उसको अंडरस्टैंड करने के चक्कर में होते हैं, समझने के चक्कर में होते हैं, उसकी कोई प्लॉजिबल एक्सप्लेनेशन पहले से मौजूद नहीं होती, तो वहाँ नेसेसरीली आपको Qualitative अप्रोच के साथ चलना पड़ता है। And again for mix method it goes कि आप उसमें से इनके कौन से कम्बिनेशन को इस्तेमाल करके अपने फिनोमेना को बेहतर एक्सप्लेन कर सकते हैं, आप उसी हिसाब से Qualitative और Quantitative का कम्बिनेशन चूज़ करते हैं। सो वेरी क्लियरली स्पीकिंग आप देखिए कि ऐसे तमाम फिनोमेनाज Qualitative के अलावा और किसी तरीके से नहीं देखे जा सकते जिनमें अभी फिनोमेना अंडर स्टडी जो है उसकी वजाहत की ज़रूरत है, उसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। जहाँ भी किसी एग्जिस्टिंग फिनोमेना को वेरीफाई करने की ज़रूरत होगी तो वहाँ पे फिर Quantitative के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं होती। और अगर किसी रिसर्च क्वेश्चन में कुछ हिस्सा वेरिफिकेशन से मुतल्लिक है और कुछ हिस्सा एक्सप्लेनेशन से मुतल्लिक है तो उसमें फिर एक suitable combination of these two इस्तेमाल करते हैं और उसको आप फिर मिक्स मेथड के ज़ुमरे में ले आते हैं जी। तो इस तीनों के इस कंपैरिजन के ज़रिए से हमने अब से पीछे मॉड्यूल्स में जो हमने रिसर्च फ़िलासफ़ीज़, रिसर्च अप्रोच और मेथडोलॉजिकल चॉइसेस को पढ़ा, इनको आपस में अलाइन करने में इस मॉड्यूल से आपको हेल्प मिलेगी।